भाई Marvel के एवेंजर्स की सारी मूवीज एक दूसरे से इतना क्रेजिली कनेक्ट करती है ना कि क्या ही बोलूं। साला thor कैप्टन से कनेक्ट कर रहा है और टोनी नताशा से। लेकिन अगर आप कहीं गलती से इस कनेक्शन के झमेले को समझने अकेले बैठ गए ना तो आपके तो दिमाग का दही होना तय है। लेकिन आप टेंशन मत लीजिए क्योंकि आपके भाई ने पहले ही आपके लिए अपने दिमाग का दही करवा लिया है और आपके लिए कितना ईजी फॉर्मेट बनाया है कि आप मिनटों के हिसाब से सारे कनेक्शन की केमिस्ट्री को आसानी से समझ जाओगे। और हाँ, मैं Marvel के तीनों फेजेस को एक साथ कनेक्ट करके आपको समझाने वाला हूँ। तो चलो Phase 1 से शुरू करते हैं। तो Phase 1 शुरू होता है हमारे टोनी के पिताजी हावर्ड स्टार्क के साथ, जो कि इस इंसान को ऐसे से बदलकर ऐसा बना देते हैं और हमें मिलता है हमारा captain America, जो कि बाद में एक सुसाइड मिशन पर जाता है और खुद को कई सालों तक बर्फ में दफन कर लेता है, जिसके कई सालों बाद एंट्री होती है हमारे हावर्ड के बेटे टोनी स्टार्क की, जो कि उनके जितना इंटेलिजेंट था। लेकिन एक दिन वो कुछ आतंकवादियों के चंगुल में फंस जाता है और वो उसे एक गुफा में कैद कर लेते हैं। लेकिन जब वो बाहर निकलता है तो ऐसा बनकर निकलता है और हमें मिलता है हमारा नया superhero iron man. पर जब इस खुराफाती इंसान को पता चलता है कि मार्केट में एक नया सुपर हीरो आया है तो वो इस महिला ओ सॉरी इस हसीना को भेजता है टोनी को अपने वश में करके अपनी टीम में शामिल करवाने के लिए, क्योंकि ये घुसपैठिया दूसरे ग्रह का एलियन thor बिना किसी को बताए धरती पर घूमने आ गया था। और साइड में इन दोनों की कहानी अलग चल ही रही होती है कि एक और घुसपैठिए की एंट्री हो जाती है, जो कि इस पहले वाले घुसपैठिया का भाई है, जिसे इस मासूम से मॉन्स्टर ने भेजा था ये लाने के लिए। इसलिए ये खुराफाती इंसान बर्फ में दफन हो चुके कैप्टन को दोबारा से जगाता है और इस हसीना को भी वापस से काम पर लगाता है इस मॉन्स्टर को अपने काबू में करने के लिए। और इस काम में तो ये काफी ज्यादा माहिर है और ये सब एक साथ मिलकर बनाते हैं Avengers. और यहीं पर Phase 1 खत्म होता है। तो भाई अभी शुरू होता है Phase 2, और Phase 2 में Marvel वर्ल्ड वाइड फेमस होने लग गया था और एक तरह से Marvel ने लोगों को ये दिखा दिया था कि बैटमैन और सुपरमैन से भी अच्छे सुपर हीरोज एग्जिस्ट करते हैं और वो Marvel के पास हैं। तो Phase 2 की शुरुआत होती है हमारे iron man के साथ, जो कि हमेशा की तरह कुछ इविल माइंडसेट वाले क्रेजी लोगों से इस दुनिया को बचाने के प्रयासों में लगा हुआ था। साइड में thor अपने प्लेनेट पर अपनी अलग पारिवारिक उलझनों में उलझा हुआ था और तभी मुलाकात होती है हमारे कैप्टन के अपने कई सालों पुराने बेस्ट फ्रेंड बकी से, जो कि अब उसका जानी दुश्मन बन चुका था, जिसे अब कैप्टन अपने नए फ्रेंड फाल्कन के साथ मिलकर कंट्रोल में करने की कोशिश करता है। और जब ये सारा रायता पृथ्वी पर फैला हुआ था तो पृथ्वी से काफी दूर, हाँ काफी दूर एक नई सुपर हीरोज की टीम अपने अलग एडवेंचर्स में लगी हुई थी। अब वापस पृथ्वी पर आ जाओ, जहाँ टोनी की अच्छी नीयत से किए गए गलत एक्सपेरिमेंट्स इस नए विलन को जन्म दे देते हैं और बाद में यही विलन इस नए सुपर हीरो को जन्म देता है, जो कि वर्दी भी होता है। और इसी फेज में तो भाई हमें हमारी आई हाई वोंडा भी तो मिलती है। तो भाई अभी शुरू होता है Phase 3, और हाँ मैंने सिर्फ एंड गेम तक की बात की है क्योंकि एंड गेम के बाद Avengers के पास कुछ दिखाने लायक है ही नहीं। तो Phase 3 शुरू होता है इस इंसान जीमो के साथ, जिसके फूट डालो और राज करो वाली नीति इन दो दोस्तों के बीच अनबन पैदा कर देती है और इन दोनों के अनबन की वजह से Avengers में तीन नए सुपर हीरोज की एंट्री होती है। पहला black panther जो कि अपने बाप की मौत का बदला लेने आया था, दूसरा Spider-Man जो कि अपने मुंह बोले बाप की मदद करने आया था, और तीसरा ant-man, ये ऐसे आ गया था टाइम पास के लिए, छोड़ो इसे। और हमें मिलती है एक बहुत बड़ी मूवी सिविल वॉर, जिसका एंड होता है इन दो दोस्तों के बीच एक फाइनल एपिक बैटल के साथ, जिसके बाद हमें इन दोनों के बीच का बॉन्ड और भी अच्छे से दिखाया जाता है। black panther वकांडा का नया किंग बनने के अपने सफर पर निकल पड़ा था। thor अपने बहन से अपने प्लेनेट को बचाने के अपने एक नए सफर पर निकल पड़ा था, जहां उसकी दो और सुपर हीरो से मुलाकात होती है।
पहला उसका खोया हुआ दोस्त hulk और दूसरा doctor strange, जो कि उसकी मुलाकात उसके मरे हुए बाप से करवाता है, ताकि thor वापस से अपने प्लेनेट एसगार्ड पर जाकर अपने बहन के हाथों से उसे तबाह होने से बचा सके। और उसी कोशिश में वो अपनी एक आंख भी गंवा बैठता है। कितनी प्यारी फैमिली है ना यार इस बंदे की, जिसमें वो नाकामयाब हो जाता है और उसका प्लेनेट तबाह हो जाता है। इसलिए वो निराश होकर वापस पृथ्वी पर आ ही रहा होता है कि उसका सामना हो जाता है थैनोस से और हमें मिलती है इस सदी की सबसे बड़ी क्रॉस ओवर इन्फिनिटी वॉर, जिसमें तो एवेंजर्स की हार हो जाती है और थानोस अपने मकसद में कामयाब होकर आधी दुनिया को खत्म कर देता है। लेकिन बाद में आती है एंड गेम, जिसमें टोनी एक टाइम मशीन बनाकर सारे इन्फिनिटी स्टोन्स को वापस लेकर आता है और इस बार अपनी जान कुर्बान करके स्नैप करता है और थानोस और उसकी पूरी आर्मी को खत्म कर देता है और अपने सारे दोस्तों और आधी दुनिया को वापस से लेकर आता है। अब भाई अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आपको तो पता ही होगा कि क्या करना है और क्या नहीं।